नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आपका आंसर की कब आएगा और जवाब ये है कि मुझे नहीं पता, और जवाब ये है कि किसी को भी नहीं पता, और जवाब ये है कि यूजीसी के चेयरमैन को भी नहीं पता। परेशान हूँ मैं, परेशान हैं आप, और इसी के दौरान आप अपना समय बर्बाद किए जा रहे हैं। और मुझे समझ नहीं आ रहा कि आंसर की में ऐसा क्या आ जाने वाला है जो आपका जीवन तख्ता पलट कर देगा। वक्त बदल जाएँगे, जज्बात बदल जाएँगे। क्या आंसर की जल्दी आ जाने से आपका जो मार्क्स है वो बढ़ जाएगा? आपने तीस करके आए होंगे, चालीस सही हो जाएगा? जब कुछ भी परिवर्तन नहीं होने वाला तो आप बेकार की आ सकती है आ सकती है वाले थंबनेल्स पे क्लिक क्यों कर रहे हैं? आप ऐसे आर्टिकल्स क्यों पढ़ रहे हैं जिनका कोई मूल ही नहीं है? मूल दो चीज़ें हैं। पहला मूल है आपका ये website C U E T dot N T A dot A C dot in. यहाँ पे कैंडिडेट एक्टिविटी में यहीं पे आपका आ जाएगा, एक चीज़ और ऐड हो जाएगी, answer key for the C U E T P G दो हज़ार तेईस। ठीक है, सबसे ऊपर यहीं लिखा होगा, प्यारा सा यहीं लिखा होगा। ठीक, ये आपका मूल है। दूसरा मूल है साहब का ट्विटर हैंडल। कई बच्चे कह रहे हैं कि जितना गर्लफ्रेंड को ऑनलाइन नहीं ताड़ते हैं उतना मुझे मामी डाला जी को ताड़ना पड़ रहा है। क्यों ताड़ रहे हो भाई, इतनी क्या परेशानी है? तो आप यहाँ पे जो इन्होंने ट्वीट किया है ना रिलीजिंग सून, यही रिलीजिंग सून आप करेंगे आंसर की के लिए। ये यूजीसी का न्यूज़ लेटर आने वाला है, ठीक है। तो ऐसा ही रिलीजिंग सून कहेंगे कि CUET PG का आंसर की आने वाला है, ठीक है। तो ये दो मूल हैं, इनको आप पकड़ के रखिए और कहीं भटकने की जरूरत नहीं। कोई न्यूज आर्टिकल, कोई यूट्यूब वीडियो, कहीं कुछ नहीं। आज के बाद कभी क्लिक मत करिएगा जब तक कि आ गया ना टाइप हो जाए थंबनेल पे बिना क्वेश्चन मार्क के, ठीक है। आ गया खड़ी पाई, आ गया, आ गया आंसर की, और यहाँ पे ऐसे ना लगा रहे, तब तक किसी भी थंबनेल को क्लिक मत करिए। आ सकता है, ये तो मैंने भी लिखा हुआ है, ठीक है। और ये पता है, ये तरीका है, ये तरीका है क्योंकि अभी बच्चे डिमांड कर रहे हैं। अभी मैं कुछ भी परोस दूं आपके सामने, आप देखेंगे ही देखेंगे। तो आप कुछ अच्छी चीज़ें करिए। मैं आपको अच्छी चीज़ें बताता हूँ क्या हो सकता है। देखिए, आपका जो लक्ष्य होगा ना वो केवल पीजी निकालना नहीं होगा। अगर आपके एग्ज़ाम अच्छे गए हैं तो आप क्या करिए कि आगे का सोचिए। और एक एग्ज़ाम होता है, आपको पता होगा नेट का, अगर आप पीजी में आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है पीएचडी का भी आपका मन होगा, तो एक नेट का एग्ज़ाम होता है, इसके लिए कुछ किताबें होती हैं, उनको खरीदिए और तैयारी करना शुरू करिए। आपके ये 10-15 दिन जिस तरह से आप बर्बाद करने वाले हैं ना, वो वो एकदम आपको खलेगा बाद में, क्योंकि रिजल्ट वही होने वाला है। आपको वो दिन याद नहीं जब ऑफलाइन एग्ज़ाम होता था और 2 से ढाई महीने टाइम लगते थे। ये कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होने की वजह से 15 दिन 20 दिन में रिजल्ट आ जा रहा है, तो बहुत ज़्यादा आप चिंतित हो जा रहे हो, गाली दे रहे हो उनको। वो चाहे समय लें ना लें, उससे कोई मतलब नहीं है। हमें अपना समय बर्बाद नहीं करना है, हम कुछ और अच्छी चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। नेट का आप तैयारी करने के लिए सोचिए। दूसरी चीज़, आप कुछ हॉबीज़ अपना फॉलो कर सकते हैं इन दिनों में। अगर आपको कुछ काम नहीं बचा तो हॉबीज़ को फॉलो करिए। हॉबीज़ में आपका बुक्स पढ़ना, जो मोटिवेशनल बुक्स हो सकती हैं, या कुछ कहानियों की किताबें पढ़ना, या कुछ खेलना, है ना। ड्रीम इलेवन नहीं, ऑफलाइन जा कर के खेलना, ठीक है, पबजी नहीं खेलना, तो ये हो सकता है आपका। तीसरी चीज़ क्या हो सकती है? तीसरी चीज़ हो सकती है आपका कुछ, अगर मान लीजिए कि बहुत खाली बैठे हुए हैं तो मूवीज़ देख लीजिए। इन सब चीज़ों में टारगेट बना करके अपना कुछ अच्छा लक्ष्य तलाशिए, ठीक है। ये आपके 4-5 दिन आपके कैसे बीत जाएंगे पता ही नहीं चलेगा, और रिजल्ट अभी नहीं आने वाला है, आंसर की नहीं आने वाला है, ठीक है। आंसर की में एक ही चीज़ होगा, या तो आपका सिलेक्शन का लग जाएगा कि हो जाएगा, या दूसरा आपका नहीं होगा, ठीक है। तो ये फाइनल, आप इस बात को ध्यान में रखिए, टेंशन नहीं लेना है। आप कुछ दूसरी चीज़ों में मन बहलाइए, समय कहीं और जाया करिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट समय है, समय को बर्बाद मत करिए, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि मेरी बातें बहुत कड़वी नहीं लगी होंगी आप लोगों को, और लगी भी तो लगनी चाहिए थी। <laughs> मजाक कर रहा था बच्चों। आ, आप हाँ समझिए ना इस बात को, मुझे बुरा लगता है इस चीज़ को, क्योंकि आप 4 बार 5 बार मतलब एक ही बच्चा जो है वो मैसेज कर रहा है सुबह शाम मुझे कि सर आंसर की कब आएगी, कब आएगी, कब आएगी। मैं परेशान हूँ, मैं क्यों ना बनाऊँ वीडियो, एक ही साथ सभी बच्चों का जवाब दे देता हूँ, है ना। तो मेरा जवाब यही है कि मुझे नहीं पता, ठीक है। किसी भी आ सकता है वाले न्यूज़ आर्टिकल को नहीं पढ़ना है, ठीक। मोस्ट लाइकली टू रिलीज, कुछ नहीं भाई, नहीं पढ़ूंगा मैं, ठीक है। तो बस अपना ख्याल रखिए, हंसते खेलते रहिए और जीवन में कुछ अच्छा करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।